Hello students, welcome to Talking Textbooks, leaving no child behind. मैं Akshay Malav लेके आया हूं आपके लिए एक मजेदार वीडियो। ठीक है, टॉपिक आप देख सकते हैं Diaper Chemistry। अब इस diaper में ऐसा क्या है जो हम यहाँ पर एक केमिस्ट्री का कुछ इससे रिलेट कर सकें। देखो, केमिस्ट्री आपके आसपास सब जगह फैली हुई है। ठीक है, आपकी किचन एक पूरी लेबोरेटरी है जिसके अंदर बहुत सारे ऐसे केमिकल्स हैं जिनकी हेल्प से आप एक कूल ट्रिक्स और बहुत ही सेफली, बहुत आराम से जो है डिफरेंट टाइप के बहुत सारे एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं। ठीक है, तो बस वो आपको पता होनी चाहिए। तो ऐसे ही हम आपके लिए जो है छोटी-छोटी ट्रिप्स एंड ट्रिक्स जो है लेके आएंगे, है ना, और उनको आप घर पर सेफली प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स को ट्रिक कर सकते हैं, उनको इंप्रेस कर सकते हैं अपनी मैजिक ट्रिक से। ठीक है, तो यहाँ पर diaper से रिलेटेड ही हम जो है कुछ एक्सपेरिमेंट करेंगे। Diaper I am sure जो है आप में से कुछ लोगों ने पहने भी होंगे, ठीक है, हमने नहीं पहने। ओके, तो क्या हुआ, ऐसा ये मतलब नहीं है इसका कि हमने कुछ नहीं पहना। ओके, हमने भी पहना है, बट सिंपल कपड़े की नैपकिन्स वगैरह। ओके, सो इससे हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, बहुत ही कूल ट्रिक एक्सपेरिमेंट जो है करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपके लिए जो है एक्सपेरिमेंट लेके आया हूँ। ठीक है, ग्लासेस आपको सामने दिख रहे होंगे, मेरा फेस नहीं दिखेगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पर एपरेटस दिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए थोड़ा सा हम यहाँ पर एडजस्ट करेंगे। ठीक है, कर लेना। यहाँ पर एक हमारे पास ट्रांसपेरेंट ग्लास है, ठीक है, और इसमें हम ले रहे हैं थोड़ा सा वाटर। ये हमने वाटर लिया और इसमें से जो है हम किस ग्लास के अंदर डालना चाहेंगे, क्या आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में लिखना चाहेंगे? फटाफट से लिखिए। ठीक है, क्या इसमें, इसमें या फिर इसमें। ये ट्रिक्स आप अपने फ्रेंड्स के साथ जो है बहुत आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, बहुत सेफ है, इसके अंदर कोई हार्म जो है नहीं होने वाला है, घर के अंदर बिल्कुल सेफ है। ठीक है, अब यहां पर हमें क्या करना है, पजल्ड अप करना। Okay, now tell me, water किसके अंदर डाला था हमने, कौन से ग्लास के अंदर? क्या वो ग्लास ये है, क्या वो ग्लास ये है, या फिर नंबर 3? ओके, सो लेट्स टेस्ट। क्या इसमें आपको वाटर दिखा? नहीं। क्या इसमें आपको वाटर दिखा? नहीं। क्या इसमें आपको वाटर दिखा? नहीं। आया मजा? सो वाटर कहां गया? सो, यही हम आज इस एक्सपेरिमेंट में देखने वाले हैं, इस वीडियो में देखने वाले हैं कि diaper में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से जो है सारा वाटर वहां पर चेंज हो जाता है किसके अंदर, जेल फॉर्म। चलिए, I have a diaper for you. Okay, so यहाँ पर हम किसी कंपनी का जो है प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, है ना, कोई हमारे लिए स्पॉन्सर नहीं है। ओके, वैसे करना चाहिए बट नहीं है, तो चलिए हम ही कुछ कर लेते हैं। एक diaper है हमारे पास, नॉर्मल साइज का, आप कहीं भी मार्केट से आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। ओके, कोई भी आप ऐसा diaper लेके आ सकते हैं। तो सिंपल diaper हम सब ने देखे, एक पेयर ऑफ सिजर्स आपको इसके लिए चाहिए होगी। ओके, सो ये diaper को इस तरीके से आप ओपन अप करिए। इसके लिए आपको चाहिए एक सिंपल, अ, स्टैम्प पेपर या फूड कलरिंग, कुछ भी आप इसमें से ले सकते हैं। इसको एक बार के लिए हम जो है साइड कर देते हैं। अब हमारा मेन फोकस है diaper. क्या होता है इस diaper के अंदर ऐसा? ओके, सो हमने लिया यहाँ पर वाटर फुल ऑफ, ठीक है, इसके अंदर डाल रहे हैं हम कलर ताकि आपको आसानी से दिखे। ओके, दो ड्रॉप्स यहाँ पर इनफ होगी I guess. Let's see. ओ, तो अच्छा खासा वाटर यहाँ पर हमने जो है कलर्ड अप कर दिया है। इसे हम डालने वाले हैं इस diaper के अंदर। Let's see ये एब्जॉर्ब करता है या नहीं। So as you can see सारा वाटर बहुत क्विकली, बहुत क्विकली एकदम से जो है एब्जॉर्ब हो चुका है, है ना। पूरा आप यहाँ पर ब्लू कलर देख सकते हैं, ठीक है। सो, ये बहुत हैवी भी हो चुका है, है ना। तो इसके अंदर ऐसा क्या हुआ है, अब इसका हम यहाँ पर पोस्टमार्टम करेंगे, ठीक है। तो पोस्टमार्टम के लिए अगेन आपको एक यहाँ पर एक पेयर ऑफ सिजर्स चाहिए होगा, और ये लीजिए हम इसे कट कर दें, ठीक है। यहाँ पर I guess जो है अभी भी ये कुछ वाटर और एब्जॉर्ब कर सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर एक और ग्लास ऑफ वाटर यहाँ पर यूज कर लेते हैं। ओके, I guess इनफ होगा, ठीक है। ये लीजिए सारा वाटर अच्छा खासा, दो ग्लास ऑफ वाटर, है ना, टू ग्लास हमने ले लिए हैं और ये बहुत अच्छा खासा हैवी हो चुका है, ठीक है। सो अब हम करने वाले हैं इसका पोस्टमार्टम सिजर्स से।
ठीक है। सो इसमें कोई ऐसे वो वाली बात नहीं है, ठीक है। इसमें जो मेन चीज़ जो होनी चाहिए थी वो नहीं है यहाँ पे, है ना। हमने सिंपल वाटर लिया है, ओके। सो मेन चीज़ असल में यहाँ पर ये कुछ और एब्जॉर्ब करता है जो कि आप सबको पता है, ठीक है। तो हम इसे अब यहाँ पर टच करेंगे, ठीक है। बाद में आप अपने हाथ जो है वॉश कर सकते हैं आसानी से। तो ये सारा मटेरियल जो इसके अंदर होता है, ठीक है, ये क्या है, ये जेल फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। जो वाटर हमने डाला था, दो ग्लास वाटर हमने जो इसके अंदर डाले थे, वो पूरा जो है बहुत क्विकली किस में कन्वर्ट हो गया, पूरा जेल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। So what is the chemistry, what is the chemical in this, okay. इसके अंदर ऐसा क्या है जिससे की वजह से जो है ये पूरा वाटर जेल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो गया। जी हाँ बिल्कुल। चलिए आइए ले चलते हैं आपको वापस से स्क्रीन पे, थोड़ा सा इसके अंदर जो केमिस्ट्री है उसे हम यहाँ पर डिटेल में समझेंगे। Okay, are you guys ready? चलो दोस्तों, यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं, Diaper chemistry. जैसा कि आपको पता है बच्चे बिल्कुल भी एकदम जो है डर नहीं रहे हैं, केमिस्ट्री के साथ खेल रहे हैं क्योंकि उनकी केमिस्ट्री है, Diaper chemistry है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, उस केमिकल को निकालना है, ठीक है, जो कि प्रेजेंट है कहाँ पर, diaper के अंदर, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पर diaper है, अगेन जो है मैं इसको एकदम फ्रेश diaper आपको लेना है, ठीक है, अनयूज्ड diaper जैसा कि आपको पता ही है, ओके। तो हम इसको क्या कर रहे हैं, फटाफट से एक बार टीयर कर लेते हैं, ओके। तब तक आप ये म्यूजिक एंजॉय कीजिए और थोड़ा सा इसको जल्दी कर लेते हैं फटाफट से। ये लीजिए, मैंने ये टीयर किया आपके लिए, ओके। अब आपको क्या करना है, इसको टीयर करने के बाद एक सिंपल एक प्लेन पॉलिथीन लेनी है, ठीक है, और ये टीयर, ये टीयर जो आपका diaper है इसको इस पॉलिथीन में डालिए, ठीक है, ताकि इसके अंदर कुछ भी जो भी फर्ज होते हैं और जो भी केमिकल है वो नीचे ना गिरे, ठीक है। इसलिए मैं इसे जो है इसके अंदर ही टीयर करूंगा ताकि कोई भी जो भी इसके अंदर केमिकल है वो बाहर ना गिरे, है ना। इसके लिए इसमें थोड़े फर होते हैं और जो भी इसके अंदर केमिकल है वो सारा आपको प्रॉपरली दिखाई दे, ओके। तो मैंने ये इसके अंदर डाल दिया। अब हम इसे क्या करेंगे, यहाँ पर पैक करने वाले हैं, ओके। बहुत सिंपल है, घर पे आसानी से कर सकते हैं। अब हम इसके साथ क्या करना है, खेलना है, ओके। प्ले करेंगे, ओके, थोड़ा सा शेक करें इसे, है ना। इसके अंदर से आपको जो है जो भी इसके अंदर केमिकल होगा, that is, that is, अभी कुछ देर में हम उसका नाम रिवील करने वाले हैं आपके सामने कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट है।
आपको बस इसके साथ थोड़ा सा खेलना है। जी हाँ बिल्कुल। तो यहाँ पे दोस्तों आपको केमिकल दिख रहा होगा। Yes, that is the chemical which is required. Okay, क्या रिक्वायर्ड है, क्या आपको यहाँ पर दिख रहा है? ओके, क्या चाहिए हमें? See, this is the chemical. क्या है ये? Sodium polyacrylate. जी हाँ दोस्तों, ये Sodium Polyacrylate प्रेजेंट है किसके अंदर? Diaper के अंदर, जो हमें यहाँ पर चाहिए और जो क्या करता है, पूरे वाटर को जो है जेल फॉर्म में कन्वर्ट करता है। ठीक है, तो ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर Sodium Polyacrylate. इसको आप शेक करें, ठीक है, बहुत अच्छे से शेक करें, पूरा इसको टीयर कर सकते हैं। ओके, बहुत आसानी से जो है आपको ये इसके अंदर मिल जाएगा। अगर आप लार्ज साइज का लेके आएंगे तो उसके अंदर आपको काफी सारा जो है Sodium Polyacrylate मिल जाएगा। ओके, कूल। चलिए, सो अब आपको क्या करना है, इसके अंदर से ये जो Diaper है इसे निकालना है। ओके, और स्पून की हेल्प से इसे कलेक्ट कीजिए। ठीक है, इसे हम क्या करेंगे, स्पून की हेल्प से कलेक्ट करेंगे और एक ग्लास के अंदर, फ्रेश ग्लास के लिए और उसके अंदर डाल दीजिए। ठीक है, कलेक्ट कर लीजिए सारा क्या Sodium Polyacrylate जितना भी निकलता है, है ना, अच्छी खासी क्वांटिटी में जो है आपको इसके अंदर से अवेलेबल होगा, मिल जाएगा। ठीक है ना, अब थोड़ा सा समझते हैं इसकी केमिस्ट्री क्या है, क्या होता है, किस तरीके से ये Sodium Polyacrylate वर्क करता है। देखो, Sodium Polyacrylate जिसे हम जानते हैं water lock, okay, water lock technology है, इसके अंदर ये वाटर को किसके अंदर कन्वर्ट कर देता है, पूरा जेल फॉर्म में। ओके, यहां पर ये क्या है, सोडियम सॉल्ट है किसका, पॉलीएक्रिलिक एसिड का। ठीक है, with chemical formula what, C three H three N A O two, है ना, सोडियम। ओके, यहां पर प्रेजेंट है Sodium Polyacrylate. ओके, पॉलीमर है, है ना, पॉलीएक्रिलेट से आपको समझ आ रहा होगा क्या है, ये पॉलीमर है। Okay, and has a broad application in consumer products. Consumer products के अंदर बहुत ज्यादा यूज आने वाला है। कुछ खाने वाली चीजों के अंदर भी जो है ये डला रहता है, है ना, जैसे कि ब्रेड्स हो गए, उनके अंदर ये थोड़ा कम क्वांटिटी में डाला जाता है। ठीक है, तो ये इसका प्रॉपर फॉर्मूला है Sodium Polyacrylate. ओके, यहां पर कुछ नेगेटिव चार्ज है। ओके, सोडियम का जैसे कि पॉजिटिव चार्ज होता है, कैटायन है, हम सबको पता है। ओके, सो यहां पर नेगेटिव पॉजिटिव क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, इसका यहां पर पॉलीमर स्ट्रक्चर है, बहुत लॉन्ग चेन है जैसा कि आपको दिख रहा है। ओके, now अब इसके अंदर क्या होता है, देखिए ये पूरी लॉन्ग चेन जो है यहाँ पर ये अटैच है किससे, सोडियम से। बट जैसे ही हम इसके अंदर क्या करते हैं, वाटर ऐड करते हैं। वाटर क्या है, पोलर मॉलिक्यूल है, ठीक है, एच टू ओ फॉर्मूला हम सब जानते हैं। ओके, सो जैसे ही हम इसके अंदर वाटर ऐड करते हैं, ये सोडियम मॉलिक्यूल यहाँ पर इसको छोड़ देते हैं, Polyacrylate को क्या करते हैं, सोडियम मॉलिक्यूल छोड़ देते हैं और वाटर जो है वो आके अटैच हो जाता है कहां पर, Polyacrylate के पास, ठीक है। तो वाटर जैसे ही यहाँ पर अटैच होता है, सोडियम मॉलिक्यूल रिमूव हो जाते हैं और वाटर जो है, ये जो मॉलिक्यूल है ये स्ट्रेच्ड अप हो जाता है और कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, जेल फॉर्म के अंदर। किसके अंदर, जेल फॉर्म के अंदर पूरा ये जो है, अ, मटेरियल हमारा Sodium Polyacrylate वो कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। सो Sodium Polyacrylate के अंदर basically sodium is the positive charge, polyacrylate यहां पर नेगेटिव चार्ज जो कि मेन चेन है हमारी, ठीक है। और यहां पर it absorb what, large amount of water. Okay, super-absorbent polymer भी जो है इसे बोला जाता है, ठीक है। एंड, uh, ये बच्चा भी आपको बता रहा है कि Sodium Polyacrylate कैसा है, odorless है, कोई स्मेल इसके अंदर से नहीं आएगी आपको, ठीक है। और white grain powders, powder form में मेनली ये जो है हमें मिलता है, ठीक है। जैसा कि हमने यहाँ पर ग्लास के अंदर सफिशिएंट अमाउंट में निकाला, ठीक है, और ये white powder फॉर्म में जो है आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है। नाउ ये एब्जॉर्ब कर सकता है about 100 to 1000 times of water, है ना। हम अभी आपको एक और मस्त सा जो है चीज करके दिखाएंगे। ये जेल्ड अप फॉर्म है ना जो मैंने आपको दिखाई थी। ओके, वापस से आपको थोड़ा सा यहाँ पर कलर्ड फॉर्म में दिखा देता हूँ, ठीक है। ये पूरा ये जेल्ड फॉर्म है, ठीक है, जो हमने यहाँ पर अभी आपको diaper को टीयर करके दिखाया था, ठीक है। Now so diapers are made up of what, Sodium Polyacrylate, ठीक है, जो कि यहाँ पर अराउंड 30 ग्राम्स ऑफ यूरिन को हर एक diaper है ना, डिपेंड्स अपॉन द साइज, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट साइज के आते हैं यहाँ पर, छोटे बड़े। Okay, so according to the age हमें यहाँ पर अवेलेबल होते हैं, ठीक है। कुछ छोटे साइज के Diapers भी हमारे पास हैं, ठीक है, फिर बड़े साइज एक्सएल डबल एक्सएल वो हमारे काम की चीज़ नहीं है, है ना। अब यहाँ पर इसके एडवांटेज ये है कि यहाँ पर इसकी अच्छी mechanical stability है, high heat resistance है, ठीक है, वाटर तो एब्जॉर्ब करता ही है, स्ट्रॉन्ग hydration है, ठीक है। इसकी इंप्रेसिव प्रॉपर्टी ये है कि यहाँ पर ये लार्ज अमाउंट ऑफ फ्लूइड जो है अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है, समझ आया। सो यही इसके पीछे यहाँ पर केमिस्ट्री थी जो इस तरीके से वर्क करती है, ठीक है। अब चलिए एक और मौका है यहाँ पर किसका, कूल ट्रिक का। दोस्तों ये हमारे पास एक एम्प्टी ग्लास है, ठीक है, इसमें आपको आ, फिर से एक बार दिखाना चाहेंगे कि किस तरीके से जो है पूरा यहाँ पर जेल्ड अप होता है। Okay, so this is the glass और हम इसके अंदर क्या कर रहे हैं आपके सामने, ठीक है, एक टेबल स्पून ले रहे हैं किसका, Sodium Polyacrylate का, ठीक है, सफिशिएंट है I guess. इसके अंदर एक ड्रॉप हमने डाली है किसकी, हमारा जो स्टैम्पिंग हमारे पास थी, ठीक है। तो किस तरीके से ये जेल्ड अप होगा, ओके, अभी आपको दिखा देंगे। हमें क्या करना है, इसके अंदर सिंपली वाटर ऐड करना है। ओके, सो ये हमने हमारा वाटर लिया और ये ग्लास के अंदर जा रहा है, ठीक है। And as you can see ये जो है बस अभी, बस अभी यहाँ पर पूरा क्या हो रहा है, जेल्ड अप हो रहा है। क्या आप देख सकते हैं, ये पूरा वाटर जो है एब्जॉर्ब कर लेगा। Just a minute, you can see that, yes, पूरा वाटर जो है किसमें कन्वर्ट हो गया है, जेल के अंदर कन्वर्ट हो गया। सारा वाटर उसने एब्जॉर्ब कर लिया। बिल्कुल यही हमारी कूल ट्रिक थी जो हमने यहाँ पर लाइक टिल्ट किया जैसे ही ग्लास को, तो वाटर उसमें से बिल्कुल भी नहीं निकला, क्योंकि हमने उसमें से पहले से ही जो है Sodium Polyacrylate डाल रखा था, ठीक है। This was the cool trick. So इसके अंदर आप और वाटर ऐड कर सकते हैं, चाहे तो हम इसको पूरा फुल कर दे तो भी जो है इसके अंदर से वाटर नहीं निकलेगा, ठीक है। चलिए, तो एक बार फिर आपके साथ जो है, आ, कूल ट्रिक खेलने का मौका है अपने फ्रेंड्स के साथ। सो चलिए, अब क्या करना है आपको, वापस से तीन जो है, आ, ओपेक ग्लासेस लेने हैं, ठीक है, ताकि वो इसमें देख ना पाए आपने पहले से क्या डाल रखा है, है ना। तो ये तीन ग्लासेस आपको इस तरीके से ले लेने हैं और इसके अंदर आपको ऐड करना है क्या, we all know that sodium polyacrylate. किसी भी ग्लास के अंदर आप पहले से डाल के रखें, ओके, सफिशिएंट अमाउंट में जो है हमने यहाँ पर इसके अंदर डाला। थोड़ा सा वाटर आपको क्या करना है, अपने फ्रेंड को ट्रिक करना है कि देखो अब मैं इसमें वाटर डाल के दिखा रहा हूँ और फिर जो है आप गेस करना कि वाटर कहाँ गया, ठीक है। तो सफिशिएंट अमाउंट में हम क्या ले लें, वाटर ले लें, ओके, और थोड़ा सा Sodium Polyacrylate उसके अंदर डालें, ठीक है, इनफ, और वो कुछ ही मिनट में जो है पजल्ड अप हो जाएगा। ओके, सो इसको हमने किया side and let's play. Okay, so फटाफट से कुछ इस तरीके से जो है आपको दिखाना है एंड टेल, ठीक है। क्या वाटर इसके अंदर है? आई गेस नहीं। क्या वाटर इसके अंदर है? आई गेस नहीं। क्या इसके अंदर है? आई गेस नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप, this is the fun way to trick your friends and practice chemistry. Okay, so चलिए वापस से आ जाते हैं स्क्रीन के ऊपर।